धर्म में महिलाई सुहाग की निशानी के तोर पर गले में अपने मंगल सूत्र को धारन करती है जो उन्हें उनके पती द्वारा शादी के समय पहनाया जाता है यहां मंगल सूत्र महिलाएं अपने पती के लंबी उम्र के लिए ही धारण करती आ रही है यहां परंपरा प्रचीन काल से चली आ रही है मंगल सूत्र की तुलना अनाभूशनों से नहीं हो सकती क्योंकि मंगल सूत्र विवहा की निशानी और सुहाग का प्रतीक माना जाता है ऐसा माना जाता है कि मंगल सूत्र पती पत्नी के जीवन में अमंगल होने से रोकता है और उनके जीवन में किसी भी प्रकार की विपत्ती नहीं आने देता लेकिन जब सपने में मंगल सूत्र देखते हैं तो इस सपने का क्या अर्थ होता है क्या यह शुब होता है या अशुब तो वास्तविक जीवन में जिस तरह मंगल सूत्र पहनना शुब होता है उस तरह सपने में मंगल सूत्र देखना शुब संकेत देने वाला सपना नहीं मा पर यहां जाता है यह एक अशुव सपना होता है जो यह संकेत करता है कि आने वारे समय में आप के साथ हुच अन्होनी होने वाली है इसलिए पिस अपने में मंगा सूत्र देखेग सतर्क हो हो जाना चाहिए क्योंकि यहां सफना अच्छा नहीं है लेकिन जब सपने में मंगल सूतर टूटते हुए देखा जाता है तो यह सपना शुब होता है जो संकीत करता है कि आने वाले समय में आपके सभी परिशानिया खट्ब होने वाली हैं यह सपना कोई इस्त्री दिखे या कोई पुरूष तो इस सपने का एक ही फल प्राप्त होता है लेकिन दर्शको सपने में यदि आपने मंगल सूत्र पहनते हुए देखा है तो यह भी सपना एक शुप संकेत देने वाला सपना माना जाता है यह सपना संकेत करता है कि आपको थनलाब होने वाला है साथ ही यह सपना कोई अच्छी घटना होने की योड भी संकेत करता है अगर दर्शकों आप सपने में नया मंगल सूत्र बनवाते हुए देखते हैं तो यह सपना भी एक शुब संकेत देने वाला सपना माना जाता है जो की संकेत करता है कि आने वाले समय में आपकी सभी परिशानिया दूर होने वाली है अगर दर्शकों आप सपने में मंगल सूत्र के अशुप फल देने वाले सपने देख रहे हैं तो उपाय सरूप आपको इस सपने को जादा जादा लोगों से बताना चाहिए साथ ही आप इस वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं अपने वाटसप फेस्बुक ट्वीटर कहीं पर भी और बता सकते हैं कि हाँ आपने यह सपना देखा है तो इससे आपके जो इस सपना है ना उसका जो बुरा परिणा में वो कम होगा क्योंकि यह जाद से जादा लोगों को पता चलेगा कि आपने यह सपना देखा है दूसरा उपाय है कि आप शिवलिंग पर जिल चड़ा सकते हैं किन्तु अगर आपने वंगल सूत्र का शुब फल देने वाला सपना देखा है तो उपाय सरूप आप इस सपने को किसी से भी शेयर मत करिए और गाहितरी मंतर का जाग करी तथा अपने इश्ट देख से प्रातना करिए कि इस सपने का जाद से जादा फल आपको प्राक्त हो तो मैं उमीद करनी हूँ आपको मेरी जानकारी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को अवश्य ही लाइक करें और हमारे चैन लाओ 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 लाओ